Hello everyone, welcome back to my channel simple cooking with Babli में। तो आप लोगों ने मूली के पत्ते और मक्के के आटे की बहुत सारी रेसिपी खाई होंगी और बनाई होंगी, बट आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए मक्के के आटे और मूली के पत्तों की बहुत ही यूनिक सी और बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, देखते हैं हम इसमें क्या क्या यूज़ करते हैं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। तो यहाँ पे ये मूली के पत्ते थे जिन्हें मैंने अच्छे से वॉश करके और महीन महीन कट करके रख लिया है। उसके बाद जो है यहाँ पे मैंने लिया हुआ एक कप गेहूँ का आटा और दो कप के करीब मैंने इसमें डाला हुआ है मक्के का आटा। तो गेहूँ का आटा जनरली इसलिए डालते हैं कि थोड़ी सी मक्के के आटे में बाइंडिंग आ जाए ताकि हमें बेलने में आसानी रहे। तो मक्के को आटे को मैंने छान लिया है, उसमें मैंने डाला है एक स्लाइस किया हुआ प्याज, दो से तीन हरी मिर्च और साथ ही साथ में मैंने इसमें डाला है धनिया पत्ता। और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी मूली के पत्ते जो अच्छे से धुल के मैंने रखे हुए थे काट के, वो डाल दूँगी। बस इन्हें हम जो है अच्छे से मिक्स करेंगे और ऊपर से थोड़े से मसाले मैं इसमें डालने वाली हूँ, जैसे कि टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, थोड़ी सी गरम मसाला, थोड़ा सा अजवाइन डालूँगी मैं और थोड़ा सा साबुत जीरा और लाल मिर्च। तो ये सारे मसाले इसमें जाएँगे। थोड़ी सी मैंने वन पिंच के करीब हल्दी भी डाली थी, थोड़ा सा कलर अच्छा आने के लिए। और बस सारे मसालों को ना अभी हम ऐसे ही आटे के साथ मिक्स करेंगे ताकि जो है हमें पता चल जाए कि कितना इसमें पानी यूज़ होगा। साथ ही साथ मैंने थोड़ा सा इसमें ऑयल डाला है ताकि मक्के का आटा जो है ना वो हमारा हाथ में चिपके नहीं, क्योंकि मूली के पत्तों में पानी था, मैंने वॉश करके रखा हुआ था, तो इसलिए जो है आटा हमारा हो सकता है कि उसी में गुथ जाए। और ये देखिए ये आटा हमारा मूली के पत्ते में जो पानी था उसी से पूरा गुथ चुका है। बस मैंने इसमें दो से तीन टेबल स्पून के करीब पानी को ऐड किया है आटे को थोड़ा सा और सॉफ्ट करने के लिए। बस आटे को गूँथ के मैंने पाँच मिनट के लिए साइड कर दिया था और उसके बाद जो है पाँच मिनट के बाद मैं यहाँ पे पराठों को बेलना शुरू करूँगी। तो पराठे नॉर्मली मैं एकदम गोल ही बनाऊँगी, आप अपने मन चाहे शेप में बना सकते हैं। आप इसमें अगर चाहें ना तो कोई सी भी फिलिंग भी भर सकते हैं, जैसे गाजर की, मूली की, कोई भी फिलिंग भरना चाहें, पनीर की, आलू की, वो आप इसमें भर सकते हैं। तो ये मैंने लोई ले ली है, तो लोई जो है थोड़ी सी मैंने थिक ली है क्योंकि ये पराठे ना थोड़े से थिक होंगे तभी अच्छे लगेंगे। बहुत पतला अगर हम बेल देंगे ना तो ये बहुत जल्दी टाइट हो जाएँगे, एकदम सॉफ्ट नहीं होंगे। तो चलिए इसे हम बेल लेते हैं एकदम नॉर्मल, जैसे रोटी बेलते हैं ना बस उस तरीके से। छोटा बड़ा आप अपने हिसाब से इसे रख सकते हैं। और बहुत ही हल्के हाथों से सूखा आटा लगाते हुए आप इसे बेलेंगे ना तो बहुत ही ईज़िली ये बेल जाएँगे। क्योंकि मक्के का आटा है ना तो थोड़ा सा बेलने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, बट आप अगर मेरे इस तरीके से बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी बेलने में आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी, कोई परेशानी नहीं होगी। और आप देख सकते हैं कितना ईज़िली मैंने इसे बेल लिया। थिकनेस भी आप देख सकते हैं कि मैंने कैसी रखी है। तो चलिए अब फटाफट से इसे सेक लेते हैं। तो तवे को मैंने ऑलरेडी गर्म करके रखा हुआ था, उस पर मैंने डाल दिया है पराठा।
और इसको ऑयल, घी या बटर के साथ आप किसी के साथ भी सेक सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लगा रही हूँ थोड़ा सा ऑयल और इसे अलट पलट के दोनों साइड से अच्छे से हम इसे पका लेंगे। तो पराठे को ना आप अच्छे से कलछी से दबाते हुए चारों कोनों को सेकिएगा, क्योंकि जो है पराठे थोड़ा सा जो थिक होते हैं ना, उन्हें पकने में थोड़ा सा टाइम भी लगता है। उस साइड में ना थोड़े थोड़े से कच्चे रह जाते तो ठंडे होने के बाद ना वो दिखते हैं कि पराठा कच्चा है। तो बस इसे ऐसे ही दबाते हुए आप इसे सेक लीजिए और ये आपका बहुत ही क्रिस्पी सा पराठा बनके रेडी हो चुका है। तो ये फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा ब्रेकफास्ट के लिए भी बहुत ही अच्छा है, हस्बैंड या बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बहुत ही अच्छा है और बहुत ही हेल्दी है। इसे आप लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट या हस्बैंड टिफ़िन में आप बना के इसे दे सकते हैं। साथ ही साथ आप इसे कॉम्बिनेशन में हरी चटनी के साथ, रायते के साथ आप इसे सर्व करें, बहुत ही डिलीशियस लग, लगने वाली है ये रेसिपी। तो इसे मैंने हरी चटनी और प्याज के अचार के साथ सर्व किया है। तो आप लोग बताइएगा कि आपको ये पराठा कैसा लगा और कैसी लगी हमारी आज की ये बहुत ही इजी सी रेसिपी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा। और हाँ, अपने ब्यूटीफुल कमेंट्स देना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.